Hi friends, सबसे पहले लेंगे अरबी का पत्ता और उसमें से ये स्टेम यानी कि ये जो डंडी होती है इसे रिमूव करेंगे, हटाएंगे। तो चाकू की मदद से आप इस तरीके से ये डंडी को इस तरीके से देखिए हटाते जाइए। जितनी आसानी से हटे आप उसको खींच के इस तरीके से निकाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एक बेलन की मदद से इसको हल्का सा प्रेस कर लीजिए ताकि जब हम रोल करेंगे तो पत्ते बिल्कुल भी फटेंगे नहीं और बहुत आसानी से रोल होंगे। उसके बाद दोस्तों मैंने लिया है थोड़ा सा अदरक और एक हरी मिर्च, इनको हम कूट लेंगे और दरदरा कूट के एकदम एक पेस्ट जैसा बना लेंगे। ये देखिए मैं कूट रही हूँ इसको और ये अच्छा खासा एक पेस्ट जैसा तैयार हो गया है। अब दोस्तों क्या करेंगे कि हम लेंगे बेसन और बेसन में डालेंगे ये पेस्ट अदरक और हरी मिर्च का। उसके बाद डाली है मैंने अजवाइन, फिर मैं डालूंगी नमक, उसके बाद जाएगी इसमें लाल मिर्च दोस्तों। उसके बाद मैंने डाला है धनिया पाउडर, थोड़ा सा Saunf का पाउडर। उसके बाद दोस्तों इसमें जाएगा गुड़। गुड़ का पाउडर अगर आपके पास है तो गुड़ का पाउडर डाल दीजिए, नहीं तो आप गुड़ को घिस के डाल सकते हैं। फिर मैंने डाले हैं दो चम्मच सफ़ेद वाले तिल और अब जाएगा इसमें इमली का पानी। जी हाँ, ये दोस्तों बहुत ज़रूरी है गुड़ और इमली इसमें डालना। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी और एक गाढ़ा batter बना के तैयार करेंगे। batter क्या, हमें एक मिक्सचर जैसा तैयार करना है। ये देखिए काफ़ी गाढ़ा होना चाहिए और लम्स नहीं होने चाहिए इसमें। ये देखिए, तो बस अब मैं आपको यही टिप दूंगी कि आप हाथ की मदद से, उंगलियों की मदद से ही ये बेसन का मिक्सचर जो है अपने arbi k patte पे लगाएं। ब्रश से ना लगाएं, नहीं तो परत बहुत पतली लगती है और खाने में उतना मज़ा नहीं आता। बस अब जिस डायरेक्शन में आपने पहला पत्ता रखा था उससे उल्टी डायरेक्शन में अब आप दूसरा पत्ता इसके ऊपर लगाइए और वैसे ही जैसे पहले पत्ते पे बेसन को लगाया था पतली सी लेयर, वैसे ही दूसरे पत्ते पे लगा दीजिए। इस तरीके से एक और पत्ता रखूंगी, इस बार अपोजिट डायरेक्शन में। तो आप इस तरीके से पाँच से छः पत्ते एक उसमें रख के और अच्छे से बेसन इनके ऊपर लगा दीजिए। फिर देखिए मैंने साइड्स फोल्ड करे हैं और अब इन पे भी थोड़ा सा बेसन मैं लगा रही हूँ। और बस उसके बाद आप इसको रोल करते जाइए। टाइटली आप इसे रोल करेंगे देखिए इस तरीके से। और जो इसके एंड्स हैं आप चाहें तो यहाँ पे हल्का सा बेसन और लगा सकते हैं। तो जब आप काटेंगे ना तो ये बिल्कुल इंटैक्ट रहेंगे, बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं, ये जो गोल गोल एकदम patra बनेंगे हमारे। तो ये देखिए मेरे दो रोल तैयार हैं। मेरे पास लगभग बारह पत्ते थे तो मैंने पाँच से छः पत्ते एक रोल में लगाए हैं। उसके बाद आपके पास स्टीमर हो या कोई कढ़ाई हो तो उसमें आप इस तरीके से छन्नी वाली प्लेट लेके उसमें रख के और अब हम इन्हें स्टीम करेंगे। देखिए मैंने कैसे कढ़ाई में स्टैंड लगा दिया है, पानी एकदम बॉईल हो रहा है। अब मैं इसे स्टीम होने के लिए रख दूंगी। तो बारह से चौदह मिनट के लिए आप ढक कर इसको स्टीम होने के लिए रख देंगे। तो दोस्तों मैंने करीबन चेक किया था बारह मिनट बाद, तो मेरे जो arbi k patte थे एकदम पक चुके थे। ये देखिए एक चाकू की मदद से आप इसमें इंसर्ट करके और देखिए चाकू अगर एकदम साफ सुथरा निकले इसका मतलब बेसन बनके तैयार है। ठंडा होने के बाद इसको पतले पतले स्लाइसेस में हम कट कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, दोस्तों एक आपसे रिक्वेस्ट है, अगर मेरी video अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ like कीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। ये देखिए उसके बाद हम इसको नॉन स्टिक पैन में ऑयल डालकर और फ्राई कर लेंगे। ये देखिए अच्छा सा क्रिस्प गोल्डन ब्राउन आपने इनको तलना है। ये देखिए अब मैं इसे पलटूंगी। ये देखिए पलट के दिखाती हूँ मैं, कितने सुंदर सा कलर आ गया है इसके ऊपर, गोल्डन ब्राउन कलर। इसी तरीके से आप इनको सेक लें और बस आपके Arbi k patte यानी कि patra यानी कि patrode तैयार हैं दोस्तों। video अच्छी लगी तो प्लीज़ like कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय।